नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे कौन-कौन से ऐसे फूड है जो कोलेश्ट्रोल वाले पेशन के लिए बहुत ज्यादा नुक्षान दाई है commonly जो भी फूड्स में saturated fatty acid की मतला ज़्यादा होती है वो फूड कोलेश्ट्रोल वाले पेशन को नहीं लेना चाहिए इससे पहले भी हमने कोलेश्ट्रोल के बारे में डिसकस किया था तब हमने डिस्कस किया था कि कौन से ऐसे सूपर फूट्स है जो कोलेस्टरल वाले पेशन को लेना चाहिए जिससे उनका कोलेस्टरल नेचरलली कम हो सके तब हमने एवोकाडो, टी, केल, डाक चोकलेट, एक्स्टरा वर्जिन ओली ओल, केराट्स और गालिक के बारे में डिस्कस किया था ये सब फूट्स लेने से आप कोलेस्टरल नेचरलली कम कर सकते हैं आज हम डिस्कस करेंगे कि कौन से ऐसे फूट्स है जो कोलेस्टरल वाले पेशन को अवोईट करने चाहिए उसमें नंबर बनाता है कोकोनाट ओएल कोकोनाट ओएल में सैचुराइट फैटी एसिद की मातला जएदा होती है कोकोनाट ओएल इस 100% फेट बट उसमें 80-90% सैचुराइट फैट है जो आपकी हेल्थ के लिए नुक्षान दाई है कोलेस्टरल वाले पेशन को कोकोनाट ओएल बिलकुल अवोईट करना चाहिए हमने इससे पेले कोकोनाट ओएल के बारे में भी डिसकस किया था कोन सा कोकिंग ओएल है जो हाट के पेशन के लिए हेल्दी है आप ये कुकिंग वाला वीडियो ज्यादा जानकारी के लिए देख सकते है नमबर टू इस नॉन वेजिटरियन फूड नॉन वेजिटरियन फूड में बेकन, सोसेजिस और चिकन विंक्स में इसमें प्रोटीन की मात्रा भी ज्यादा होती है पर प्रोटीन के लिए आपको प्लांट बेस्ट प्रोटीन पे ज्यादा डिपेंड करना चाहिए नॉन वेजिटरियन फूड की प्रेपरेशन में ओल भी ज्यादा यूस होता है जिस वज़े से ये cholesterol वाले patient के लिए काफी unhealthy माना जाता है No.3 is white bread White bread का glycemic index काफी ज्यादा होता है ये लेने से आपका sugar बहुत suit up हो जाता है जिससे आपको diabetes होने के chances बहड़ जाते है White bread में carbohydrate और saturated fat की माता ज्यादा होती है No.4 is fast food Fast food में लेते है pizza Pizza में saturated fatty acid की माता बहुत ज्यादा होती है एक single slice pizza से हमें 250 से 300 calories मिलती है जो बहुत ही ज्यादा है एक normal adult की दिन भर की calorie requirement 2000 से 2500 जितनी होती है अगर आप required calories से ज्यादा calories लेते हैं तो ये आपके body में fat के रुप में store होता है जिससे आपको obesity और high cholesterol होने के chances बढ़ जाते हैं अगर आपको cholesterol की बिमारी है तो आपको junk food और fast food ओविट करना चाहिए No.5 soft drinks Soft drinks में carbohydrate content काफी ज्यादा होता है जो आपके triglystrate cholesterol को बढ़ाता है Regular soft drinks पिने से आपको diabetes, cholesterol और obesity होने के chances बढ़ जाते हैं इसलिए cholesterol की बिमारी वाले पेशन को ये soft drinks नहीं लेना चाहिए No.6 is butter 100 gram butter में 51 gram saturated fat पाया जाता है Cholesterol वाले पेशन को butter बिल्कुल अवइट करना चाहिए Cooking या खाने में जो हम एक्स्रा butter लेते हैं वो तो बिल्कुल अवइट करना चाहिए No.7 is French fries French fries एक तो आलू से बनती है और उपर से ये आप oil में बनाते है यानि कि ये cholesterol वाले पेशन को लेना ही नहीं चाहिए अब आते हैं दुसरे कुछ foods जो cholesterol वाले पेशन को अवइट करना चाहिए Biscuits, popcorn, sweets, kegs, cookies और pastries ये सब में बहुत अच्छी मातरा में carbohydrate और fat content होता है जो cholesterol वाले पेशन को नहीं लेना चाहिए तो आज हमने जाना कि cholesterol वाले पेशन को कौन से foods अवइट करने चाहिए और इससे पहले हमने discuss किया थाटी cholesterol वाले पेशन को कौन से foods खाने चाहिए तो ये दोनों चीजों का आप ध्यान लगके आपका cholesterol कम कर सकते है ये था आज का informative वीडियो मेलता है अगले वीडियो में धन्यवाद